नमस्कार, स्वागत है आपका आउ लिखें पर आज हम नदियों के लाप पर अनुच्छेत लिखेंगे नदी, पानी और पोशत तत्वों को पृत्वी के चारो ओर के छेत्रों में ले जाती है वे जल चक्र में एक महत्वण भूमी का निभाती हैं नदियों से हमें कई लाप होते हैं भारत में गंगा, यमुना, महानदी, गोदावरी, कावेरी, आधी कई पवित्र नदियां बहती हैं भारत के अधिक लोगों के जीवन का आधार खेती हैं नदियों के बिना खेती करना असंभव है नदी ही हमारे देश को हरा भरा करती हैं। नदियों के जल से आसपास के खेतों की सिचाई होती है। नदियां पृत्वी के जीवों को उतकरस्ट आवास और भोजन प्रदान करती हैं। कई दुरलब पौधे और पेड नदियों के किनारे उकते हैं। बद्तक, उद्बिलाव, आदी नदी के किनारे अपना घर बनाते हैं। अन्य जानवर नदी का उप्योग खाने पीने के लिए करते हैं। नदी के डेल्टा में वन्य जीवों की कई अलग-अलग प्रजातियां हैं। खीडे, स्तंधारी और पक्षी अपने घरों के लिए इस डेल्टा का उप्योग करते हैं। नदियां जल मारगी का काम करती हैं। नदियों के द्वारा व्यापार और आवागमन होता है। नदियों के तटवर्ती प्रदेश सुहावने होते हैं। नदियां उर्जा का एक महत्पुन स्त्रोथ हैं। प्रारंबिक उध्योगिक युक के दोरान तेजी से बहने वाली नदियों के पास मिलों, दुकानों और कारखानों का निर्माण किया गया था। जहाँ पानी का उप्योग मशीनों को चलाने के लिए किया जाता था। आज भी नदियों का उपयोग जल विध्युत सैयंत्रों और उनके जल टर्वाइनों को बिजली देने के लिए किया जाता है। नदियां प्रकृती का दिया हुआ सुन्दर उफार हैं। वे किसी भी देश के लिए बड़ी संपत्ती हैं। नदियों से मिलने वाले पानी से करुणो प्राणी जीवित हैं। नदियों को साफ और सुरक्षित रखना हम सभी का करतव्य है। तो इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए सीखते रहिए लिखते रहिए धन्यवाद।